असलाम होँलेकम फ्रेंट्स हमारी वीडियो बहुत ज्यादा इंट्रेस्टिंग है क्योंकि जो आज की होजिआवी फिटैंट्स है वह स्टीडियो ऐंप्रिफार सरक्ट करण पर तो वीडियो श्टार्टट करने यह आप studio amplifier का circuit board देख सकते हैं तो basically हमारे कुछ friends उनको पता ही नहीं है कि studio amplifier होता क्या है तो जो हमारे studio amplifier है ऐसे amplifier को कहते हैं जिसका left side और right side दोनेों के connections अलग होते हैं अगर आपकी left side खराब होती है तो आपकी right side बिल्कुल properly काम करती है और इसको 2.1 kit कहते हैं आपने काफी buffer kits पर देखा होगा कि 2.1 लिखा होता है तो वह 2.1 circuit का मतलब है कि यह studio kits है यह आप PCB पर देख सकते हैं आप एस्टी के 433 से 443 तक IC support करती है यह kit लेकिन हमारे पास यह IC नहीं था तो हमने यह लगाया है और बहुत ही properly काम कर रहा है जो components इसके right side पर दिएगे हैं वही components इसके left side पर दिएगे हैं यह इसके basically 2 capacitors हैं अगर आप थोड़ा सा गोर करें तो जो components इसके left side पर हैं सेम वही components इसके right side पर हैं जो इस kit का main IC है उसकी price तकरीपन 300 तक है तो इस kit की round about 700 तक price होगी और अब हम kit के बारे में बात कर लेते हैं basically जो इस kit है यह हमारे जो इसके operating voltage है वो 12 वाल्ट से लेकर 25 वाल्ट तक हैं यहां पर हम अपना adapter लगाएंगे अगर आपके पास adapter नहीं है तो आप transformer supply भी इस्तमाल कर सकते हैं 20 जमा 20 की जो के converting में 25 वाल्ट आगे देगी यहां पर आपने power देनी है plus minus का ख्याल रखना है यह इसकी right side है speaker की यह plus और minus और यह दोंसी है यह left side है speaker की plus और minus का ख्याल रखना है और दूसरी side पर इसका right speaker लगेगा इन दोनों points पर speakers लगेंगे यह जो साइड है इसकी right side है input की यहां पर आप अपना mobile कनेक्ट करेंगे और यह जो side है यह है left input की यहां पर भी आप अपना mobile कनेक्ट करेंगे यह basically आप देख सकते हैं कि हमारी जोंसी entry होती है उसके तीन points होते हैं एक left एक right और एक round basically वह connections यहां पर installed होते हैं तो आगे चलके मैं आपको इस circuit को अपने amplifier के अंदर installed करने के बाद आपको दिखाऊंगा कि इसका sound कैसा है यह जोंसी kit है यह basically 4-inch के speaker से लेकर 12-inch के speakers को easily support करती है basically आप इसके क्योंसे capacitors है वो देख सकते हैं left side के capacitors और right side के capacity same numbers के हैं और यह देख सकते हैं हमने इसको amplifier का अंदर installed किया हुआ तो आप पहले amplifier को देखें साथ में हमने Bluetooth kit को installed किया और साथ हमने उस kit के साथ 12-inch के speakers connect किये ताके आपको इस kit के sound का idea हो जाए यहां पर आप देख सकते हैं left और right speaker को मैंने connect की है यह हमारा amplifier है और पहले हम इसके buttons के बारे में बात कर लेते हैं पहला base का second travel का तीसरा balance का जो साथ में यह दो points है यहां पर आप अपना mobile connect कर रहेंगे यह इसका master volume का button है और यह आप देख सकते हैं side face की Bluetooth kit है तो अब यह इसके screws दिये गए हैं यह top पर है दो left पर है और दो ही right पर है हम इनको जल्दी से open कर लेते हैं है हमने अपने सारे के सारे स्क्रूज को रिमूव कर लिया है और अब हम इसका टॉप कवर को रिमूव करके आपको इसका इंटर्नल सटकेट दिखाते हैं यह आप देख सकते हैं कि इसके अदर वही केट इंस्टॉइड है जिस किट का हमने भी रिव्यू किया यह इसका ट्रांस्फॉर्मर्ट स्प्लाई है जो 20 जमा बीस की है साथ रेक्टिफाइट सटकेट लगाने के बाद इसके जो वॉल्टेज है वो 25 वॉल्ट जो हम इस किट को प्रोवाइड कर रहे हैं मैं आपको इसका में ऐसी दिखा देता हूं यह एस्टी के 4392 है यह जो उनसी किट है यह ब्लूटूट की किट है यह रक्टिफाइट सटकेट है यह बेस ट्यून जो बेस और ट्रैबल पतली वास को कंट्रोल करता है साथ में हमने वॉल्लियम क बटन इंस्ट्रॉल की है तो अब हम इसकी साउंट पर टेस्टिंग करते हैं करते हैं करते हैं है करते है सब्सक्राइब कर लिया है तो कर आपको मेरी आज की वीडियो बसान दर तुसको लाइक करें शेयर करें और चैनल को पाइड़ी सब्सक्राइब करें